Good evening future doctors, प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? एक बार बहुत बहुत फिर से आपका स्वागत और अभिनंदन है आपके favourite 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 very favourite channel newlight NEET पे। चलिए भाई जल्दी जल्दी क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। तो आज हम लोग पढ़ेंगे breathing and exchange of gases. One shot revision रहेगा बेटा, एक स-, वन शॉट में पूरा खत्म कर देंगे। थोड़ा थोड़ा जो ट्रिकी पॉइंट है उसको देखेंगे, बाकी हम लोग रिवाइज करते चले चले जाएंगे। खास बात है कि जब आप breathing and exchange of gases करते हो तो रोज़ भाई प्रतिपल आप क्या ले रहे हो, हमेशा सांस ही लेते हो। कहते हैं ना सा-, सांस ही जिंदगी है, हाँ, ऐसा कुछ गाना भी बनता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इसके बारे में जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। दिमाग सोचने लगता है कि ये कैसे हो रहा होगा। तो आज हम लोग कोशिश करेंगे उस जो गुत्थी है उसको सॉल्व करने के लिए। तो चलिए तैयार हो जाइए। Good evening. तो आपके पीछे बड़ा खूबसूरत सा एक एनिमेटेड व्यू दिख रहा होगा कि देखिए सांसें आ रही हैं। ये जो वाइट नुमा दिख रहा है ना, ये मतलब हवा जा रहा है। देखो ये पहुंचा पूरे लंग्स में और फैल गया। देखो कैसे आ रहा है, ये एल्वलाई है आपका। ये वाइटनेस जो दिख रहा है ना, ये एयर जा रहा है, फिर ब्रोंकाई में गया, फिर पूरे डक्ट वगैरह में गया, लास्ट में एल्वलाई में पहुंच रहा है ब्रोंक्यूल से। ये हो गया आपका एल्वलाई में हवा आ गई। वो वाला दो यार, अभी दे देना, ठीक है ना। चले तो आज हम लोग कोशिश करेंगे जो दिमाग में रहता है ना कि कैसे ट्रैकिया होगा, ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल, सब उसको हम लोग क्लियर करेंगे। नहीं रहना। चलिए चैप्टर को हम लोग ओपन करते हैं। चैप्टर का नाम है breathing and exchange of gases. तो बेटा एक बात याद रख लेना कि अभी आप लोगों ने जो रेस्पिरेशन इन प्लांट चैप्टर पढ़ा था बच्चों, तो वहां पे जो रेस्पिरेशन पढ़ा था ना सेल लेवल पे, क्योंकि प्लांट में कोई गैसियस सिस्टम का एक्सचेंज का कोई सिस्टम नहीं था, डायरेक्ट एटमॉस्फेयर से लेंटिसेल या स्टोमेटा के जरिए गैसियस एक्सचेंज होता था। लेकिन एनिमल में जैसे हमारी बॉडी में हर जगह छेद नहीं है, एक ही छेद है यहाँ से जहाँ से आपको लेना पड़ेगा अंदर हवा।
तो हमारे में एक पूरा सिस्टम चाहिए जिसका नाम होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम, जिससे ऑक्सीजन कहाँ पहुंच जाए, आपके सेल के पास पहुंच जाए, ठीक है ना। तो हमारे में जो इस चैप्टर में डीलिंग करेंगे कैसे ऑक्सीजन पूरे बॉडी पार्ट के सेल्स को मिलती है, उसकी डीलिंग करते हैं, इसलिए बोलते हैं इसका नाम breathing and exchange of gases. तो देखो लिखा होगा, as you have read earlier, oxygen is utilized by the organism to indirectly break down simple molecules like glucose, amino acid, fatty acid etcetera to derive energy from perform various action. ठीक है भाई, शिवम करा देंगे, डोंट वरी, कोई बात नहीं बेटा, आज से डेली रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमको इन क्या करना होता है, ऑक्सीजन, आउट क्या करना होता है, CO2। तो जरा बताइए प्लांट में जो रेस्पिरेशन होता है वहां पे इन और आउट क्या होता है? जो प्लांट में रेस्पिरेशन होता है वहां पे इन क्या होता है, आउट क्या होता है? हमारे में तो इन क्या होता है, ऑक्सीजन, कहने का मतलब पूरा एयर लेते हैं लेकिन उसमें ऑक्सीजन ज्यादा होता है। आउट करते हैं क्या, एयर ही करते हैं लेकिन उसमें CO2 ज्यादा होता है। हिंदी बता रहे सर। हाँ, दोनों, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल, दोनों में जो गैसियस एक्सचेंज होता है रेस्पिरेशन के समय, इन क्या होता है सी ओ टू, आउट क्या होता है सी ओ टू, ठीक है ना। इन क्या होता है ओ टू और आउट क्या होता है सी ओ टू। तो कहते हैं जो गैसियस एक्सचेंज की प्रक्रिया है इसी को हम लोग कहते हैं ब्रीदिंग। तो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन तुम्हारी मिली यहाँ पे कि इट इज देयरफॉर एविडेंट या साक्ष्य है that O two has to be continuously provided to the cells and CO2 produced by the cells have to be released out. This process of exchange of O2 from the atmosphere with CO2 produced by the cells is called breathing. Atmosphere में जो ऑक्सीजन है उसको अपने बॉडी के अंदर पहुंचाना सेल तक, और सेल में जो काम करके CO2 बना है उसको दोबारा एटमॉस्फेयर में भेजना, ये प्रक्रिया कहलाती है ब्रीदिंग। और ब्रीदिंग में दो स्टेप होते हैं, एक होता है इन, ब्रीद इन, एक होता है ब्रीद आउट, सांस अंदर लेना, सांस बाहर छोड़ना। ब्रीद इन ब्रीद आउट, सांस अंदर लेना, सांस बाहर छोड़ना, यानी कि इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन, ठीक है ना। कॉमनली हम लोग इसको क्या बोल लेते हैं, रेस्पायरेशन। क्लियर। तो ऑक्सीजन का अंदर लेने की प्रक्रिया, CO2 के बाहर भेजने की प्रक्रिया, ये प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ब्रीदिंग, कॉमनली रेस्पिरेशन कहते हैं। जो अंदर लेने की प्रक्रिया है उसको बोलते हैं इंस्पायरेशन, और जो बाहर भेजने की प्रक्रिया उसको बोलते हैं एक्सपायरेशन। तो यहां पे बस खाली आपका, हाँ मेन ही पॉइंट बोल रहे बेटा, पूरा लाइन नहीं बोल रहे हैं, तो इसको अंडरलाइन कर लीजिए आप लोग एनसीईआरटी में।
ब्रीदिंग वर्ड और commonly known as respiration, breathing word and commonly known as respiration, इसको अंडरलाइन कर लीजिए, बस खत्म आपका। Place your hand on your chest, जब आप अपने हाथ को चेस्ट पे रखते हो, देखो जैसे सांस अंदर लेते हैं, अभी हम हमारे साथ कपिल जी उनको आपके डेमोन्स्ट्रेशन करवाएँगे। तो जब आप ऐसा करते हो तो जब अंदर सांस करते हो तो देखो चेस्ट आपका बाहर की तरफ जाता है और ऊपर की तरफ, यानी फॉरवर्ड एंड अपवर्ड जाता है, यानी रिब्स का मूवमेंट होता है, ठीक है ना। तो you can feel the chest moving up and down, you know that it is due to the breathing. How do we breathe, respiration कैसे होगा इसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आते हैं respiratory organ in different organism. तो चलो बेटा फटाफट फटाफट देख लेते हैं। मोनरा, सॉरी आपका स्टार्ट करते हैं एनिमल से। तो पोरीफेरा में क्या हो जाएगा, सारे सेल हैं और उसमें कैनाल सिस्टम है, तो जनरल सारे सेल उस वाटर से क्या करेंगे, गैसियस एक्सचेंज कर लेंगे। तो पोरीफेरा में कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम की जरूरत नहीं पड़ी। सिलेंट्रेटा में भी जरूरत नहीं पड़ी। प्लेटीहेलमिन्थिस भी अपने बॉडी सरफेस से कर लेंगे, जरूरत नहीं पड़ी। एस्कलमेंथिस भी अपने बॉडी सरफेस से कर लेंगे, जरूरत नहीं पड़ी। एनेलिडा भी अपने बॉडी सरफेस से कर लेंगे, जरूरत नहीं पड़ी। तो पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थिस, एस्केलमेंथिस और एनेलिडा तक कोई भी रेस्पिरेटरी सिस्टम की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वो पूरा सारे बॉडी पार्ट गैसियस एक्सचेंज अपने जनरल बॉडी सरफेस से कर लेते हैं। अपने बॉडी की सतह से डायरेक्ट क्या करते हैं, ऑक्सीजन अंदर, CO2 बाहर। ठीक है, ये तो खत्म हो गया तुम्हारा। अब आता है तुम्हारा आर्थ्रोपोडा, खतरनाक जगह। आर्थ्रोपोडा से सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम की शुरुआत हुई थी। ठीक है, चलो अंडरलाइन कराते हैं। तो ये देखो यहां तक लिखा होगा लाइक स्पॉन्जेस, सिलेंट्रेट, फ्लैटवर्म्स। चाहो तो दो आप और जोड़ लेना, दो और जोड़ सकते हो, एस्कलमेंथिस एंड एनेलिडा। ये कैसे करते हैं, O2 and CO2 by simple diffusion over their entire body surface. ठीक है, अर्थवर्म में आपको याद होगा जो अपर लेयर होती है एपिडर्मल, उसको क्या बोलते थे, क्यूटिकल। याद आ रहा होगा, आपने पढ़ा होगा स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन में, क्यूटिकल बोलते हैं। और क्यूटिकल अगर मॉइस्ट होगा तो उसके जरिए होगा। तो अर्थवर्म की लाइन देखो बहुत अच्छी लिखी हुई है, earthworm use their moist cuticle and insect have a network of tubes that is called tracheal system to transport atmospheric air within the body. यानी सबसे पहले अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम कहाँ आया अगर पूछा जाए तो क्या जवाब दोगे आप लोग, आर्थ्रोपोडा। ठीक है ना, क्या बोलोगे भाई, आर्थ्रोपोडा। इसके बाद जरा देखिए एक्वेटिक जगह पे, अब देखो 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 तीन चीजें आती है, एक होता है एक्वेटिक फॉर्म और एक होता है टेरेस्ट्रियल फॉर्म।
तो बेटा देख लेना, एक्वेटिक फॉर्म में रेस्पिरेशन के लिए आएगा गिल्स। कौन आएगा भाई? गिल्स। और टेरेस्ट्रियल फॉर्म में कौन आता है आपका? लंग्स, या तो हो सकता है स्किन आ सकता है। तो याद रखिएगा, जहां कहीं भी अगर आपका रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात किया जाएगा, या तो जनरल बॉडी सरफेस होगा या तो एक्वेटिक फॉर्म होगा, तो क्या होगा भाई? गिल्स। और टेरेस्ट्रियल फॉर्म होगा तो क्या होगा? लंग्स। काम खत्म आपका। जरा बताइए, और जरा बताइए गिल्स से थ्रू रेस्पिरेशन को हम लोग कौन सा रेस्पिरेशन बोलते हैं? ब्रैंकियल रेस्पिरेशन या पल्मोनरी रेस्पिरेशन? बोलिए सभी लोग, ब्रैंकियल या पल्मोनरी? गुड मॉर्निंग, ओम शक्ति, ओम शांति। यस, ब्रैंकियल बोलते हैं। और लंग्स के थ्रू जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। तो इसको हम लोग बोल देते हैं बेटा आपका ब्रैंकियल, ब्रैंकियल रेस्पिरेशन, और इसको हम लोग बोल देते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। ठीक है, अब जरा आगे की बात कर लेते हैं, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स और मोलस्क। एक्वेटिक फॉर्म की बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा। Whereas vascularised bag use करेंगे लंग्स में, क्या कहलाते हैं? पल्मोनरी। तो मैंने सिंपल से लिख दिया एक्वेटिक फॉर्म में गिल्स और आपका टेरेस्ट्रियल फॉर्म में हो गया lungs. Are used by the terrestrial form for the exchange of gases. Vertebrate में आपका फिशेस में भाई एक्वेटिक फॉर्म है तो क्या यूज करेगा? गिल्स। एम्फीबिया में दोनों फॉर्म होता है, तो बताइए जो लार्वा होगा उसमें गिल पाया जाएगा और जो एडल्ट होगा उसमें आपका लंग्स पाया जाएगा। Reptiles, birds and mammals respire through lungs. Amphibian like frogs can respire through their moist skin. Skin के थ्रू करते हैं, इसके लिए क्या बोलते हैं उसको? Cutaneous respiration. तो जरा बताइए क्यूटेनियस रेस्पिरेशन फ्रॉग में कब होता है? नॉर्मल समय में होता है कि किसी स्पेशल समय में होता है? ये पढ़ा होगा आपने जब फ्रॉग पढ़ा होगा। नॉर्मल समय में होता है कि स्पेशल समय में होता है? बोलिए सभी, नॉर्मल की स्पेशल? स्पेशल उसको बोलते हैं एस्टिवेशन या हाइबरनेशन। एस्टिवेशन या बोलते हैं बेटा आपका हाइबरनेशन। एक होता है एस आया तो समर स्लीप हो गया और ये हो जाएगा आपका विंटर स्लीप। ठीक है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कब होगा आपका? जब आपका स्पेशली एस्टिवेशन या हाइबरनेशन में होगा, और जब वो बाहर रहता है तो आपका लंग्स के थ्रू आराम से रेस्पिरेशन करता है। ठीक है, फाइलम आर्थ्रोपोडा आपने पढ़ा होगा। फाइलम आर्थ्रोपोडा में आपने देखा होगा एक जगह लिखा होगा गिल्स, एक जगह लिखा होगा बुक लंग्स, एक जगह लिखा होगा बुक गिल्स और एक लिखा होगा ट्रैकियल सिस्टम। यानी फाइलम आर्थ्रोपोडा में सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम आया और कई प्रकार का निकला, ठीक है। गिल्स तो याद कोई दिक्कत नहीं है, एक्वेटिक फॉर्म में पाया जाएगा, इसको तो याद करने की कोई दिक्कत ही नहीं है, एक्वेटिक फॉर्म में पाया जाएगा गिल्स, ठीक है। बुकलंग्स किसमें पाया जाएगा जरा बताइए? बुकलंग्स, बुकलंग्स, यस, ये पाया जाएगा स्कॉर्पियन और स्पाइडर में, ठीक है। बुक गिल्स पाया जाता है आपका लिमुलस, इसका दूसरा नाम होता है किंग क्रैब, और ट्रैकियल सिस्टम मतलब टेरेस्ट्रियल फॉर्म। और ये सब बात कर रहे थे हम लोग किसकी, आर्थ्रोपोडा में, फाइलम में ये बातें दी हुई हैं। तो चलो कमान एक बार रिकॉल कर देते हैं फटाक से, बहुत तेजी से रिकॉल कर लेते हैं। पोरीफेरा टू एस्केलमेंथिस आपका कैसा होता है, जनरल बॉडी सरफेस से। अर्थवर्म में कैसे होता है, मॉइस्ट क्यूटिकल से। इसके बाद सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम की शुरुआत कहाँ हुई, आर्थ्रोपोडा से। आर्थ्रोपोडा में एक्वेटिक फॉर्म में क्या होता है, गिल्स। टेरेस्ट्रियल फॉर्म में क्या होता है, ट्रैकियल सिस्टम। बुक लंग्स होता है स्कॉर्पियन स्पाइडर में, बुक गिल्स होता है आपका ल्यूमिनस, दूसरा नाम होता है किंग क्रैब, इसका नाम होता है लिविंग फॉसिल्स, ठीक है। हाँ भाई डेली होगी, ठीक है। इसके बाद बेटा आपका वर्टिब्रेट में fishes, amphibia, reptile, birds, mammal. Fishes में गिल्स के जरिए, बाकी एम्फीबिया, रेप्टाइल, बर्ड्स, मैमल में लंग्स के जरिए। लेकिन फ्रॉग्स में एक स्पेशल रेस्पिरेशन होता है स्किन के थ्रू, उसको बोलते हैं क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। खत्म। चलिए आगे बढ़ते हैं, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो आपको पता होगा ये जो नख छिद्र दिख रहे हैं, बाहर से नॉस्ट्रिल दिख रहे हैं, यहां से सांसें आप अंदर लेते हो, नजल कैविटी, नजल चैम्बर से होते हुए अंदर इंटरनल नॉस्ट्रिल, फिर उसके बाद फेरिंग्स, फिर उसके बाद ट्रैकिया, ट्रैकिया के बाद ब्रोंकाई, फिर उसके बाद आगे बढ़ता चला जाता है। तो स्टार्ट कहां से हुआ, ये यहां से। सांसें कहां से लेते हो सबको पता है, तो क्या पढ़ने की जरूरत है। तो देखो लिखा है वी है pair of external nostril opening out above. तो मुझे लगता है कि इसको अगर आप बार बार आप पढ़ रहे हो तो मतलब आप क्या कर रहे हो कि गलती कर रहे हो। हालांकि पाथवे अगर आपको देखना है तो पाथवे मैं आपको दिखा दे रहा हूं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि आपको याद होगा। तो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, फिर आपका नजल कैविटी, फिर उसके बाद आपका फेरिंग्स रीजन में जाएगा। और याद करो जब फेरिंग्स रीजन मैंने बताया था common passage for both air and food. और फेरिंग्स अगर आपको पहचानना हो तो अपने जीभ को ऊपर ले जाओ, पहले शुरू में ऊपर वाला तलुआ हार्ड होगा और पीछे वाला सॉफ्ट होगा। जहां पे सॉफ्ट वाला एरिया है वहां पे देखो हवा भी खुल रही है, इधर से खाना भी जा रहा है। और मुंह बंद करके एक बार सांस लेके देखो ना हवा कहाँ निकल रही है, जहां निकल रही वही रीजन क्या है, फेरिंग्स। और जहां से अंदर से निकल रही वो क्या हो गया, इंटरनल नॉस्ट्रिल। तो भैया देखो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, नजल कैविटी, उसके बाद आपका इंटरनल नॉस्ट्रिल, फिर आएगा फेरिंग्स। फेरिंग्स के बाद ट्रैकिया आता है, लेकिन ट्रैकिया में सबसे पहले क्या आते हैं, साउंड बॉक्स, जिसको क्या बोलते थे, लैरिंग्स। क्या बोलते थे भाई, लैरिंग्स। और लैरिंग्स की ओपनिंग को क्या कहते थे, तो कहते थे सर लैरिंग्स की ओपनिंग होती थी, जरा बताइए क्या, anyone, opening of larynx, opening of larynx, opening of larynx, yes, इसमें एक ओपनिंग होती थी, उसको ग्लॉटिस बोलते हैं यार, एपीग्लॉटिस नहीं बोलते, बहुत बड़ी गलती की आपने। ओपनिंग को बोलते हैं ग्लॉटिस, ऐसे काम करोगे, ओपनिंग को बोलते हैं ग्लॉटिस, और इसको ढकने वाले ढक्कन को बोलते हैं एपीग्लॉटिस। और देखिए कितने सारे लोगों ने एपीग्लॉटिस का जवाब दे दिया, बहुत ही दुख की बात है। यानी लैरिंग्स की जो ओपनिंग होती है उसको बोलते हैं ग्लॉटिस, और उसका जो फ्लैप नुमा ढक्कन होता है उसका नाम होता है एपीग्लॉटिस। क्लियर हुआ बच्चों? जो ढक्कन होता है ना बेटा उसका नाम होता है ग्लॉटिस को ढकने वाला ढक्कन इज कॉल्ड एपीग्लॉटिस। और जब मैंने डाइजेशन पढ़ाया था तो अच्छे से बताया भी था। इसके बाद आपका आ जाएगा ट्रैकिया। और जब याद करो ट्रैकिया जब सामने जो टच कर रहे हो ना, ये क्या है तुम्हारा ट्रैकिया है। और जब टच कर रहे हो तो देखो लग रहा है कि ऐसे ऐसे जब जा रहे हो जैसे छल्लों से गुजर रहे हो, यानी ये रिंग नुमा छल्ला है, कार्टिलेज का बना है। क्योंकि अगर जो नॉन वेजिटेरियन हो तो कभी अगर चिकन वगैरह खाए तो उसकी गर्दन चबा जाते हैं, यानी यहाँ पे कार्टिलेज नुमा फीलिंग आती है। बाकी चीज़ें तो होती है लेकिन एक कार्टिलेजनेस रहती है। तो भाई एक कार्टिलेजनेस होती है, रिंग नुमा स्ट्रक्चर होती है। बस एक क्वेश्चन बनता है जो रिंग है क्या एक कंप्लीट रिंग होती है कि इनकम्प्लीट, बस ये आपको बताना है। जो कार्टिलेजनस रिंग है एक ऐसे कंप्लीट होती है कि इनकम्प्लीट होती है, कंप्लीट होती है कि इनकम्प्लीट? यस, इनकम्प्लीट होगी, यानी सी शेप्ड रिंग होगी, छूटा हुआ होगा, ऐसे समझिएगा। सामने की तरफ कंप्लीट होगा, पीछे की तरफ इनकम्प्लीट होगा। तो अब आ गया ट्रैकिया। अब ट्रैकिया डिवाइड करेगा तो क्या बनाएगा, ब्रोंकाई। क्या बनाएगा, ब्रोंकाई। तो देखो देखो देखो, ट्रैकिया डिवाइड किया, ब्रोंकाई बनाया, राइट साइड और लेफ्ट साइड, ये राइट साइड हो गया और ये लेफ्ट साइड हो गया। पहली बार बना तो प्राइमरी ब्रोंकाई, फिर उसके बाद सेकेंडरी, फिर उसके बाद टर्चरी, ये हो गए आपके ब्रोंकाई के डिवीजन। फिर उसके बाद किसका होगा? ब्रोंकियोल्स का डिवीजन। उसमें भी आपका प्राइमरी, सेकेंडरी, लास्ट में क्या चला जाएगा आपका टर्मिनल ब्रोंकियोल। और जरा ध्यान से देखो कि आपका एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से हवा अगर टर्मिनल ब्रोंकियोल तक पहुंच भी जाए, वहां तक हवा चल रही है, बह रही है, अभी भी गैसियस एक्सचेंज नहीं हुआ है, अभी भी ट्यूब में हवा बह रही है, कंडक्ट हो रही है। इसलिए इस पार्ट को हम लोग बोलते हैं कंडक्टिंग जोन। क्या बोलते हैं भाई? कंडक्टिंग जोन। कहां से कहां तक? आपका external nostril to terminal bronchiole. Clear? अब उसके बाद आपका alveoli with their duct, alveoli with their duct क्या बोलते हैं बेटा? रेस्पिरेटरी जोन, क्योंकि आपको पता है एक्चुअल गैसियस एक्सचेंज कहां होता है? यहीं पे होता है। बोलो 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 भाई, सही बात, पक्का? ठीक है भाई। यस आजाद, सी शेप होता है और इनकम्प्लीट होता है। वेरी गुड आदित्य बच्चा। फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा में बेटा जहां पे पांचवा थोरेसिक वर्टिब्रा होता है वहीं पे ब्रोंकाई बद, आपका ट्रैकिया बाइफर्केट होता है राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकाई में। चलिए, तो कंडक्टिंग पार्ट कैसे याद करोगे? क्या ये सब याद करने जाओगे? नहीं, सिंपल से बोलना कि सर टर्मिनल ब्रोंकियोल तक कंडक्टिंग है, बात खत्म। और एल्वोलाई के साथ जो एल्वोलर डक्ट है वो क्या हो जाएगा आपका? वो हो जाएगा आपका रेस्पिरेटरी। देखो सामने आपके डायग्राम है, ये देखिए आपका ट्रैकिया है, at the level of T five ये बदल गया आपका प्राइमरी लेफ्ट और राइट ब्रोंकाई में। फिर उसके बाद आपका ब्रोंकियोल होता चला जाएगा। देखो डिवीजन जितना होता जाएगा उतना क्या हो गया, छोटा होता चला जाएगा पाइपलाइन। और इतना ज्यादा डिवीजन होने से क्या फायदा है, कोई बताएगा? ऐसा क्यों नहीं होगा कि भैया यहीं पे एल्वोलाई लगा दिए होते? तो अगर बताओ यहीं पे एल्वोलाई लगाते तो कितने एल्वोलाई लगते? दो, यानी यहीं पे गैस का एक्सचेंज का सरफेस एरिया मिलता। तो बताओ गैसियस सरफेस एरिया या बोले रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया ज्यादा होता कि कम होता? यस, यही बात है कि एक तो बड़ा सा पैसेज बना जिससे ब्रांचिंग ज्यादा बनी, ब्रांचिंग ज्यादा बनने की वजह से हर ब्रांचिंग में अंगूर के गुच्छे एल्वोलाई लगेंगे, यानी रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया ज्यादा होगा, ठीक है ना, जिससे गैसियस मैक्सिमम एक्सचेंज होगा। और साथ साथ एक डाटा ऑप्शन और हो गया कि इतना ज़्यादा देर तक हवा ट्रेवल करके आएगी तो हवा क्या हो जाएगी, उसमें जो डस्ट पार्टिकल वगैरह होते हैं वो सब म्यूकस वगैरह में ट्रैप हो जाएंगे। जो बाहर का टेम्परेचर अलग है, हमारे बॉडी का टेम्परेचर अलग है, तो हवा क्या हो जाएगी, हमारे बॉडी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हो जाएगी। और साथ ही साथ उसमें अगर हवा बाहर की आ रही सूखी है तो मॉइस्ट होके ह्यूमिडिफाई हो जाएगी। तो एक कंडक्टिंग जोन का काम क्या हुआ, एयर को प्यूरिफाई करना, टेम्परेचर के लायक बनाना और उसको नम करना।
ठीक है, क्लियर? वेलकम ओम लक्ष्मी। तो बेटा ये बात आपको याद होनी चाहिए थी, तो आपको क्लियर हो गया, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं ना। कंडक्टिंग जोन क्लियर हो गया और रेस्पिरेटरी जोन क्लियर हो गया। कंडक्टिंग जोन कहाँ चलाएगा? टर्मिनल ब्रोंकियोल तक जाएगा। और जरा देखो देखो देखो, ये जो कार्टिलेजिनस रिंग देखो यहां तक होती है। तो कार्टिलेजिनस रिंग कहां तक होती है? तो बोला जाता है इनिशियल ब्रोंकियोल तक, इनिशियल ब्रोंकियोल। ये जो आपका कार्टिलेजिनस रिंग होती है ये होता है बेटा आपका इम्यू एमसीक्यू करवाओ, अरे यार पढ़ाएंगे कि एमसीक्यू कराना है। तो इनिशियल ब्रोंकियोल तक आपका कार्टिलेजिनस रिंग पाई जाती है, ये पॉइंट याद होना चाहिए। तो आपको काम खत्म हो गया। तीन पॉइंट याद रखना, external nostril to terminal bronchiole conducting zone, alveoli with their duct respiratory zone, actual gaseous diffusion कहाँ होगा? वहीं पे होगा। इनिशियल ब्रोंकियोल तक पाया जाएगा आपका इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग, और साथ ही साथ ट्रैकिया डिवाइड करता है at the level of T five. ये देखो एल्वोलाई के अंदर गैसियस एक्सचेंज हो रहा है, ऑक्सीजन कहाँ जा रहा है? ब्लड में। ये देखो हीमोग्लोबिन लेके भागे रहा है, यानी आरबीसी सरफेस में हीमोग्लोबिन से जुड़ रहा है और लेके जा रहा है, और सी ओ टू इधर चला जा रहा है। तो एक्चुअल डिफ्यूजन कहाँ होता है आपका? लंग्स एल्वोलाई और ब्लड कैपिलरीज के बीच में। और देखिए एल्वोलाई की क्या है, ये देखिए एल्वोलाई की एपिथेलियम है और ये एपिथेलियम है आपका ब्लड कैपिलरी का, इसको बोलते हैं स्क्वैमस एपिथेलियम, और ये होता है इंडोथीलियम ऑफ ब्लड कैपिलरी, और इनके बीच में होता है बेसमेंट सब्सटेंस। क्या होता है? बेसमेंट सब्सटेंस, जो हेल्प करता है तीन लेयर डिफ्यूजन बाउंड्री के लिए। और याद रखना, चाहे आपका आगे चल के एक फिल्ट्रेशन वहां पे भी होता है, किडनी में भी, वहां पे भी तीन लेयर होती हैं। तो लेयर हमेशा यहाँ पे डिफ्यूजन के लिए कितनी होती है? तीन। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है डिफ्यूजन लेयर कितनी होती है, तो क्या बताओगे? तीन। पहला क्या बताओगे भाई यहाँ? Squamous epithelium of lungs alveoli, endothelium of blood vessel, और बीच में जो होता है बेटा बेसमेंट सब्सटेंसेस। ये थ्री लेयर स्ट्रक्चर मिलके बनाते हैं आपका डिफ्यूजन बाउंड्री, ठीक है ना। तो हम बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में फोकस नहीं कराएंगे, नॉर्मल चीज़ों पे आपका थोड़ा एनसीईआरटी देख लेते हैं।
तो जो सब हम लोग बातें की हैं ये सब इसमें आपका दिया हुआ है बेटा, जो हम लोगों ने बोला था अभी तक। फेरिंग्स देख लीजिएगा, ट्रैकिया देख लीजिएगा, साउंड बॉक्स, लैरिंग्स का दूसरा नाम क्या होता है, साउंड बॉक्स। ड्यूरिंग सॉल्विंग जो ओपनिंग ग्लॉटिस होती है उसको थिन इलास्टिक कार्टिलेज फ्लैप जिसका नाम होता है एपिग्लॉटिस, उसको क्या कर देता है, कवर कर देता है, जिससे फूड कहाँ चला जाता है आपका, इसोफेगस में। फिर left and right primary bronchiole, फिर ब्रोंकियोल, ये सब दुनियादारी आपको बताया गया है। हाँ, ये फिगर आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, फिगर की एनालिसिस करना सीख लीजिए। तो जरा देखिए, ये है आपका ओपनिंग जिसको बोलते हैं ग्लॉटिस, और उसको ढकने वाला ढक्कन उसका नाम क्या है, एपिग्लॉटिस। ये बेटा आपका लैरिंग्स, दूसरा नाम होता है साउंड बॉक्स। अब बच्चों याद रखना, साउंड बॉक्स हमारे में ऊपर की तरफ होता है, कभी-कभी बर्ड पूछा जाएगा तो बर्ड में यहाँ नीचे की तरफ होता है, उसको हम लोग सायरिंग्स बोल देते हैं, हालांकि इंपॉर्टेंट नहीं उतना। अब देखिए इनकम्प्लीट ट्रैकिया में क्या है, कार्टिलेजिनस रिंग है, और उसके बाद देखिए ये at the level of T five यहीं पे मेंशन कर दिया, फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा राइट और लेफ्ट प्राइमरी ब्रांकाई में ट्रैकिया क्या हो गया, डिवाइड हो गया। फिर ऐसे आगे चलते हुए चला चला गया। अब ये जो तुम्हारा स्ट्रक्चर है इसको डबल वॉल मेम्ब्रेन जिसका नाम होता है प्लूरल मेम्ब्रेन से क्या करते हैं, ढक देते हैं, जिससे कि बन गया तुम्हारा कंप्लीट लंग्स। क्या बन गया, कंप्लीट लंग्स। और बेटा याद रखना ये जो दो वाल मेम्ब्रेन है, क्या इनके बीच में फ्लूइड पाया जाएगा, तो ये पीला कलर का फ्लूइड होता है जिसका नाम होता है प्लूरल फ्लूइड। क्या नाम होता है भाई, प्लूरल फ्लूइड। जरा ध्यान से देखो क्या नाम होता है, प्लूरल फ्लूइड। और ये जो प्लूरल फ्लूइड होता है वो फ्रिक्शन को अवॉइड करता है। क्या करता है, फ्रिक्शन को अवॉइड करता है। फिर इसके बाद जरा देखिए ये जो चेन नुमा दिख रहा है ये क्या है भाई, एक्चुअली हुआ क्या है, आपको ऐसे कट किया गया है। जब ऐसे कट किया गया होगा तो ये रिब्स कटा होगा, तो रिब्स भी तो ऐसे दिखेगा, तो ये क्या हो जाएंगे भाई, कट एंड्स ऑफ रिब। और आप ये डायग्राम याद करिएगा, लेबलिंग के लिए क्वेश्चन पूछा जा चुका है डायग्राम में। ये है आपका डायफ्राम, और देखो नॉर्मल स्टेज में डायफ्राम कैसा होता है, डोम शेप्ड। ये नॉर्मल है, नॉर्मल है और रिलैक्स्ड है, नॉर्मल है और रिलैक्स्ड है, ठीक है ना। जरा बताओ, नॉर्मल है और रिलैक्स्ड है तो कैसा हो जाएगा, डोम शेप्ड। ये तो लेबलिंग आपको क्लियर हो गई। अब जरा देखो एक फंडा क्लियर कर लो कि हाँ, ये स्टेप आपको याद होना चाहिए, रेस्पिरेशन के स्टेप कैसे होते हैं। तो पहला क्या होगा, ब्रीदिंग इन करना और ब्रीदिंग आउट करना, साँसें कहाँ, फेफड़ों में भरना। फिर क्या होगा आपका, diffusion along lungs alveoli and blood vessel. अब ब्लड लेके जाएँगे पूरे बॉडी के पास, तो transport of gases by the blood. अब क्या होगा, डिफ्यूजन होगा ब्लड यानी ब्लड वेसल और टिश्यू के बीच में, और उसके बाद ऑक्सीजन का यूटिलाइजेशन हो जाएगा, जिसको बोलते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन। तो ये बेटा एक से लेके चार तक ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, यानी इस चैप्टर में पढ़ोगे। और ये पढ़ते हैं हम लोग कहाँ पे, रेस्पिरेशन इन प्लांट। आज ही एक बच्चा ने मुझसे पूछा कि सर एक बात बताइए, ये जो रेस्पिरेशन होता है सेलुलर, ग्लाइकोलाइसिस हो गया, क्रेब्स साइकिल हो गया, क्या खाली प्लांट में होता है कि एनिमल में होता है कि दोनों में होता है? चलिए आप बताइए, प्लांट में, एनिमल में कि दोनों में? अच्छा देखो लिखा भी है, cellular respiration as dealt in the chapter 14। Plant में, एनिमल में कि दोनों में? हाँ दोनों में होता है भाई। तो फिर कहोगे सर अलग से चैप्टर क्यों पढ़ा? अरे भैया प्लांट में तो जगह जगह छेद बना है, लेंटिसेल है, स्टोमेटा है, तो वहाँ पे ट्रांसपोर्ट करने के लिए मैकेनिज्म की जरूरत थी ही नहीं। हमारे में यहाँ से पहले खींचोगे, लेके कहाँ पहुँचे, लंग्स एल्वलाई, फिर लंग्स एल्वलाई से ब्लड वेसल के बीच में, फिर ब्लड ले गए आप सारे टिश्यू में, फिर ब्लड और टिश्यू के बीच में, फिर उसके बाद सेल यूटिलाइज करेगा। तो पहले टिश्यू तक तो पहुंचाओ, टिश्यू तक पहुंचाओ, सेल तक पहुंचाओ। तो एटमॉस्फेरिक एयर का सेल तक पहुँचाने वाली ये चारों पॉइंट हो गए, ठीक है। और पूरे चैप्टर में हम लोग यही पढ़ेंगे खाली। तो मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग में अंदर लेने को क्या बोलते हैं, इंस्पायरेशन, बाहर भेजने को क्या बोलते हैं, एक्सपायरेशन। अब बेटा जरा एक चीज बताना, अगर वॉल्यूम बढ़ता है, अगर वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर पे क्या इंपैक्ट आएगा? अगर वॉल्यूम बढ़ता है तो प्रेशर पे क्या इंपैक्ट आएगा? यस, प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज। प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज। एटमॉस्फेयर का प्रेशर फिक्स है, तो हमें क्या करना होगा, बस हमें क्या करना होगा, अपने इस थोरेसिक चैम्बर के वॉल्यूम को क्या कर देना, बढ़ा देना है। और जैसे वॉल्यूम बढ़ाया प्रेशर घट गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा, और मूवमेंट हमेशा कैसे होता है, high pressure to low pressure. Movement हमेशा कैसा होता है, high pressure to low pressure.
High pressure to low pressure, बस खत्म हो गया आपका। High pressure to low pressure movement होता है। तो हमें वॉल्यूम जैसे हमने बढ़ाया, प्रेशर डिक्रीज हुआ, एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा हुआ, सांस अंदर। तो इंस्पायरेशन करने के लिए वॉल्यूम बढ़ाना होगा, इसका मतलब प्रेशर घटाना होगा। और एक्सपायरेशन करने के लिए क्या होगा, वॉल्यूम घटाना होगा, प्रेशर बढ़ाना होगा। और कौन ऐसा बंदा जो सांस नहीं लेता, उसको नहीं पता है कि सांस जैसे ले रहे हो, देखो उठ रहे हैं हम ना, तो देखो कैसा हो रहा है, ऊपर और आगे भी जा रहा है, और जैसे छोड़ रहे हो तो अपने रिलैक्स स्टेज में आ रहा है, बस खत्म। अब देखो जरा वॉल्यूम कहां से कैसे बढ़ा सकते हो, तो देखो एक ऐसे बढ़ा सकते हो, ये देखो ये वेंट्रल और डार्सल, देखो हम पूरा लैंग्वेज नहीं पढ़ेंगे, खाली आपको याद भी करवाएंगे। वेंट्रल और डार्सल एक्सिस पे एक तो ऐसे बढ़ेगा वॉल्यूम और एक ऐसे बढ़ेगा, एंटीरियर और पोस्टीरियर एक्सिस पे, दो ही तरह से वॉल्यूम बढ़ा सकते हो। चलो बढ़ा के देख लेते हैं। हाँ तो जरा बताओ वॉल्यूम किस एक्सिस में बढ़ाओगे, डॉर्सो वेंट्रल एक्सिस और anterior posterior axis. Dorso ventral axis पे आपको कौन बढ़ा रहा है, खुद ही देख लो, रिब्स और sternum, ribs and sternum, ribs and sternum, फिर तो बोलो रिब्स एंड स्टर्नम। और ventro posterior, anterior posterior axis पे कौन बढ़ा रहा होगा, डायफ्राम, ये जो है डायफ्राम, ये क्या होगा, खींच के फ्लैट हो जाएगा। ये देखो खुद देख लो, ये देखो आगे की तरफ जा रहा है और ऊपर की तरफ, तो ये इंक्रीज कर रहा है volume in dorso ventral axis. और डायफ्राम को जरा देखो, पहले कैसा था, डोम शेप्ड, अब कैसा हो गया, फ्लैट। और फ्लैट होने में देखो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, फ्लैट होने में कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, वॉल्यूम बढ़ गया, हवा अंदर आ गई, और जैसे इसको रिलैक्स कर दोगे हवा बाहर चली जाएगी। बोलो बोलो क्लियर हो गया? देखो ऐसा कुछ, हवा अंदर लेना है बाहर लेना है, तो अंदर लेना है देखो बाहर ऐसे जाएगा और ये इधर से कॉन्ट्रैक्ट करेगा, अंदर हवा, और जैसे रिलैक्स कर दोगे तो ये बाहर चला जाएगा। देखिए क्या, और डायफ्राम देखना जरा, ये डायफ्राम, डायफ्राम देखना, डायफ्राम ये इस समय रिलैक्स स्टेट में है तो डोम शेप्ड है, और देखो जब कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो देखो फ्लैट होता जा रहा है। तो डायफ्राम का बहुत ही ज्यादा रोल होता है। यहां पे भी डायफ्राम देख सकते हो आप। जब रिलैक्स स्टेज में होगा तो कैसा होगा, डोम शेप्ड, और जब फ्लैट हो जाएगा तो ऐसे हो जाएगा। रबड़ बैंड कभी यूज किए हो, रबड़ बैंड, और जो आपका ये हेयर बैंड लगाने वाला होता है, तो रिलैक्स रहता है हेयर बैंड तो कैसा रहता है, डोम शेप्ड, और जब उसको खींचते हो तो कैसा हो जाता है, फ्लैट। ठीक आपका हेयर बैंड की तरह डायफ्राम भी काम करता है। ठीक है, चलिए खत्म हो गया आपका। अभी क्या हो गया फैजान? तो रिलैक्स स्टेट में क्या होगा, रबड़ आपका हेयर बैंड याद कर लो बस खत्म। तो हेयर बैंड ऐसे छूटा रहेगा तो कैसा होगा, डोम शेप्ड, और जब उसको खींच दोगे तो कैसा हो जाएगा, फ्लैट, बस खत्म। तो हेयर बैंड लगाते नहीं हो लेकिन देखे तो हो गए ही। चलिए हाँ पूरा हो जाएगा भाई, कोई बड़ी बात नहीं, कितना बचा ये। अब जरा देख लो बेटा, इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में क्या इन्वॉल्व होगा। तो जरा देखिए, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन अगर हम बात करें तो कॉन्ट्रैक्शन कर रहे हैं, इसको देखो ऐसे उठा रहे हैं और इसको फ्लैट कर रहे हैं, तो रिब्स को बाहर ले जाने वाली मसल क्या कहलाएगी? तो बेटा दो रिब्स को बोलते हैं कोस्टा, रिब्स को बोलते हैं कोस्टा, मतलब कोस्टल हो गया। रिब के बीच में होती तो क्या बोलोगे, इंटरकोस्टल मसल। क्या नाम रखोगे, इंटरकोस्टल मसल। और कैसा लेके जा रहा, बाहर के अंदर, बाहर, तो इसलिए क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। क्लियर? बोलो, रिब्स को बाहर ले जाना है तो कौन सी मसल होगी, एक्सटर्नल। दो रिब को बोलते हैं कोस्टा, तो दो रिब के बीच की मसल है तो इंटरकोस्टल मसल, ये नाम है, ये नाम है। और बाहर ले जाने वाली क्या कहलाएगी, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। ठीक है, और डायफ्राम की मसल, और आपका डायफ्राम की मसल।
इनके कॉन्ट्रैक्शन से क्या होता है? इंस्पायरेशन। और जरा बताओ, अगर कहीं कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है मसल का तो पैसिव होगा कि एक्टिव होगा? पैसिव होगा कि एक्टिव होगा बेटा? पैसिव की एक्टिव? एक्टिव, ऑब्वियस सी बात हो गई। तो इंस्पायरेशन कैसा हो गया? एक्टिव। क्या क्या कॉन्ट्रैक्ट करेंगे? External intercostal muscle and diaphragm. इसका क्या हो गया बेटा? कॉन्ट्रैक्शन। काम खत्म। अब कुछ नहीं करो, जैसे मैंने अपने टी शर्ट को ऊपर उठाया, उठाने में मजबूती लगी, लेकिन छोड़ दिया तो अपने आप उस पोजीशन पहुंच गया। और मान लो पहले देखो पोजीशन ये थी, और जब छोड़ेंगे तो और मेरे बॉडी से चिपक रही है, यानी उस पोजीशन से और अंदर चली जा रही है। तो यानी पहले जो रिलैक्स स्टेज का वॉल्यूम था उससे और ज्यादा वॉल्यूम कम हो गया होगा, तभी तो हवा बाहर फेंकेगा। तो देखो देखो ये मैंने खींचा, मेहनत लगा भाई, तो यानी contraction of external intercostal muscle. और एक्सपायरेशन के लिए कुछ नहीं करना, इसको छोड़ दो, और जब छोड़ोगे तो देखो पूरा जाके मेरे बॉडी से टकरा रही है, और लेकिन अभी रिलैक्स स्टेज में नॉर्मल है, तो जब छोड़ते हो तो और अंदर चली जाती है, तो जो एक्स्ट्रा एयर होती है भक से बाहर चली जाती है, बस खत्म आपका। तो एक्सपायरेशन जो नॉर्मल वाला करते हो, नॉर्मल एक्सपायरेशन करते हो आप, वहां पे क्या कर दोगे? रिलैक्स कर दोगे इन सबको, खाली इन सबको रिलैक्स कर दोगे, अपने आप क्या हो जाएगा? एक्सपायरेशन। तो जब कोई चीज रिलैक्स कर रहे हो तो एनर्जी खर्चा नहीं हो रहा है, इसका मतलब कैसा प्रोसेस होगा? नॉर्मल एक्सपायरेशन। पैसिव की एक्टिव? पैसिव की एक्टिव? चलिए बताइए, पैसिव की active? Yes right, passive process. कैसा हो गया? पैसिव। तो ये देखो, नॉर्मल सांस लेना और नॉर्मल सांस छोड़ना, ये बात हो गई तुम्हारी मसल्स की। लेकिन अगर मान लो तुम क्या हो गए, आज जोश में आ गए, बाबा रामदेव के चेले बन गए, तो देखो तुम जोर लगा रहे हो यार। अभी क्या कहता, छोड़ दे रहे थे, अपने आप सांस बाहर चली जाती, अंदर लेने के लिए मेहनत कर रहे थे लेकिन बाहर देने के लिए बस छोड़ देते थे। अब देखो, मतलब बाबा रामदेव के चेले बन रहे हो, इसको बोलते हैं फोर्सफुल एक्सपायरेशन। और फोर्सफुल एक्सपायरेशन के लिए मसल चाहिए, रिलैक्स नहीं चाहिए, मसल चाहिए। अब तुम खुद ही बताओ, एक्सपायरेशन के लिए रिब्स और रिब्स और स्टर्नम को अंदर आना है तो कौन सी मसल होनी चाहिए, एक्सटर्नल की इंटरनल? कौन सी मसल होनी चाहिए, एक्सटर्नल की इंटरनल?
बस खत्म हो गया। अंदर लाना है तो इंटरनल, तो यही बात बच्चों को कंफ्यूज करती है, याद कर लेंगे ड्यूरिंग फोर्सफुली एक्सपायरेशन, यानी फोर्सफुल एक्सपायरेशन कौन सी मसल आ जाएगी? इंटरनल, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल, ठीक है। तो भाई आपको इंटरकोस्टल मसल एक नाम है, बाहर ले जाने वाली एक्सटर्नल, अंदर ले जाने वाली इंटरनल, बस खत्म। और जब बाहर ले जाते हो तो वॉल्यूम बढ़ जाता है, प्रेशर घट जाता है, हवा अंदर आ गई। क्लियर? जरा बताओ क्लियर तो आगे बढ़ जाए। तो नॉर्मल इंस्पायरेशन में कॉन्ट्रैक्शन इनका होता है, एक्सपायरेशन में नॉर्मल में रिलैक्स हो जाता है, लेकिन फोर्सफुल करना है तो जबरदस्ती खींचना होगा, तो क्या लगाएगा? एक्सटर इंटरनल इंटरकोस्टल मसल, ठीक है। अब ये तो कॉन्सेप्ट की बात रही। अब आपको अगर जल्दी याद करना है बस उल्टा कर दो। अगर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल होगा तो सांस अंदर आएगी और इंटरनल होगा तो सांस बाहर जाएगी जबरदस्ती। चलिए ठीक है, खत्म। तो ये सब बातें इसमें आप हैं, देख लीजिएगा, डायग्राम भी बना हुआ है। अब आता है आपका रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स, बहुत ही उम्दा। अब भाई अगर आपको रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स पढ़ना है तो आपकी एनसीईआरटी ने बहुत अच्छा लिखा हुआ है, लेकिन हमें याद नहीं होता, हम भूल जाते हैं, कहते हैं कि सर भूल जाते हैं। तो पहले हम लोग को एक याद होना चाहिए, नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम। जरा बताइए कितना होता है नॉर्मल? नॉर्मल क्या होता है, यानी नॉर्मली आप कितना इंस्पायर करते हो और कितना एक्सपायर करते हो, that is called tidal volume. Value के साथ याद होना चाहिए। टाइडल मतलब होता है नॉर्मल, बस ऐसे खाली एक वर्ड लिखना, ज्यादा मत, मतलब नॉर्मल अंदर लेना, नॉर्मल बाहर करना, that is called tidal volume. Yes right, 500 M L. कितना होता है बेटा? 500 एम एल। इसके बाद इसको छोड़ के, इसको मत छोड़ो, इसको छोड़ के कितना आप, अब बाबा रामदेव चेले हमेशा बनना पड़ेगा इस चैप्टर में, अब कितना आप जबरदस्ती हवा अंदर ले ले रहे हो, तो भाई इसको लेने के बाद, इसके बाद यानी एक्स्ट्रा एडिशनल की बात कर रहे हैं। जैसे तुम्हें नॉर्मल पैसा मिल रहा पाँच सौ रुपया, अब तुम जबरदस्ती कितना पैसा खींच ले रहे हो तो एडिशनल हो जाएगा ना, अतिरिक्त। तो इस नॉर्मल के अलावा और कितना हवा अंदर करते हो वो क्या कहलाएगा, रिजर्व वॉल्यूम। रिजर्व आपको भी पता होता है, एडिशनल होता है नॉर्मल से हटके। तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, I R V. तो I R V में क्या होगा, एक तो जबरदस्ती खींचे हो तो फोर्सेबल होगा, यानी फोर्सफुली होगा, और कैसा एयर है बेटा, ये एडिशनल है। फिर से बोलो, जबरदस्ती अंदर खींचे हो और अतिरिक्त खींचे हो, वैल्यू बताओ फटाक से। क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है। ये होता है बेटा आपका 25 टू 3000 एम एल, यानी 2500 से 3000 एम एल होता है I R V. Full form होता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। क्या होता है, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। क्लियर। अब बेटा फिर आपको क्या है, जबरदस्ती कितना फेंक सकते हो, नॉर्मल कितना फेंकते हो टाइडल वॉल्यूम, लेकिन एक्स्ट्रा कितना फेंक सकते हो उसको क्या बोलेंगे, बाहर फेंकने की, तो ई आर वी। तो अतिरिक्त कितना बाहर फेंक सकते हो, एडिशनल वर्ड जरूर आएगा, अतिरिक्त मतलब एडिशनल। तो फोर्सफुली जो बाहर एक्सपायर किए वो भी कौन सा, एडिशनल एयर। एडिशनल एयर जो फोर्सफुली एक्सपायर किए वो कहलाएगा एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। और एक होता है 1000 से 1100, कितना होता है बेटा, 1000 से 1100 एम एल। अब तुम दिमाग लगा के बताओ, अंदर खींचे ज्यादा हो फेंके कम हो, यानी वॉल्यूम ऑफ एयर बचा रहता होगा फेंकने के बाद भी, यही तो लग रहा है फीलिंग। देखो खींचे ज्यादा हो फेंके कम हो तो कुछ बचाए पड़े होगे, तो जबरदस्ती फेंकने के बाद भी जो बचता है उसको बोलते हैं रिजिडुअल वॉल्यूम। और ये होता है बेटा आपका 1100 M L to 1200 M L. Data तो याद ही रहना चाहिए, प्लस लैंग्वेज भी याद होना चाहिए, ध्यान रखना। और एक कंफ्यूजन आपको इन दोनों में होता है, ई आर वी और आर वी में, क्योंकि दोनों का डाटा थोड़ा मिलता जुलता है। तो आर वी याद कर लेना 12, ठीक है, आर 12 होगा आर।
तो आरवी या ये भी ऐसे याद कर सकते हो, स्पेलिंग छोटा है इसलिए ज़्यादा वैल्यू हो जाएगी, जैसे चाहो ऐसे याद कर लो, लेकिन रिजिडुअल वॉल्यूम आपको याद होना चाहिए। तो नॉर्मल फेंकना और अंदर लेना टाइडल, एडिशनल जबरदस्ती अंदर लेना इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, एडिशनल जबरदस्ती बाहर एक्सपायर करना एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, उसके बाद भी जो बचा रहा रेजिडुअल वॉल्यूम, बस खत्म। अब भाई नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम है, जबरदस्ती अंदर लेना और बाहर लेना ये सब हो गया, तो बस खत्म हो गई। अब जोड़ दो। अब जरा बताओ अंदर लेने की कैपेसिटी क्या होगी भाई, अंदर लेने की टोटल कैपेसिटी कितनी हो गई, जोड़ दो दोनों को, ये अंदर लेने की क्षमता हो गई। नॉर्मल कितना लिया 500, एडिशनल कितना लिया ये, इसको जोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा आपका इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। क्लियर? बोलो बोलो, ऐसे ही बनाना, इसको क्या बोलेंगे इंस्पायरेटरी कैपेसिटी। तो इसमें क्या आएगा आईआरवी और टाइडल वॉल्यूम। क्लियर? बाहर फेंकने की पूरी क्षमता क्या हुई, जबरदस्ती कितना फेंका ईआरवी, नॉर्मली कितना फेंका 500, तो दोनों को जोड़ दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। ठीक है, और इसमें क्या आ जाएगा आपका ईआरवी प्लस टीवी, और इसमें क्या आएगा आईआरवी प्लस टीवी। ठीक है, क्लियर? और बचे रहने की क्षमता क्या है, नॉर्मल फेंकने के बाद भी हवा इतनी बची रह जाएगी लंग्स में, इसको बोलते हैं functional residual capacity. Functional residual capacity, और ये क्या आ जाएगा इसमें ईआरवी प्लस आरवी। तो भाई मुझे लगता है इससे आपको बहुत तेजी से याद हो जाएगा। खाली आप वॉल्यूम याद करिएगा नॉर्मल और रिजर्व, और उसको जोड़ के क्या बना दिया जाएगा कैपेसिटी बना दीजिएगा। क्लियर? अब जरा देखो बेटा, आपको पता होगा कि नॉर्मल इतना रहा, एडिशनल आपने इतना अंदर किया, एडिशनल इतना बाहर किया, यानी ये पूरा आपकी जीवन की जीने की कैपेसिटी है। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं वाइटल कैपेसिटी।
यानी जीवन जीने के लिए आपकी वाइटल कैपेसिटी इतनी होती है। तो वाइटल कैपेसिटी में क्या क्या है आपका? टाइडल वॉल्यूम प्लस जबरदस्ती जितना अंदर लिया, जबरदस्ती जितना बाहर किया, ये हो गया आपका वाइटल कैपेसिटी। और अगर इसमें जो बचा हुआ जोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा? टोटल लंग्स की क्षमता, टीएलसी, टोटल लंग्स कैपेसिटी, यानी सब जोड़ दो तो क्या आ जाएगा? टोटल लंग्स कैपेसिटी। ठीक है, यानी वाइटल कैपेसिटी में खाली जो बचा हुआ जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा? टोटल लंग्स कैपेसिटी। अब इसमें आपको दुनिया का कितने बड़ा से बड़ा क्वेश्चन पूछेगा, ऐसे बना के रखे रहोगे गलत नहीं जाएगा, बाकी आपकी मर्जी। वैल्यू जोड़ते चले जाओगे, वाइटल कैपेसिटी होगा forty six, forty six hundred M L और टोटल लंग्स कैपेसिटी होता है fifty eight hundred to six thousand. बोलिए भाई, तो नॉर्मल अंदर बाहर करना ये तो टाइडल वॉल्यूम हो गया, जबरदस्ती अतिरिक्त अंदर करना आईआरवी, जबरदस्ती अक-, अतिरिक्त बाहर फेंकना ईआरवी, उसके बाद जो बचा रहता वो होता है रेजिडुअल वॉल्यूम। अब अंदर वाली टोटल जोड़ दो, बाहर वाली टोटल जोड़ दो और बचा हुआ टोटल जोड़ दो, खत्म, कैपेसिटी आ गया। बोलिए भाई, क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाए। चलिए ठीक है, तो ये आप पढ़ लीजिएगा लैंग्वेज, आपको हमने अलग से बता दिया। अब भाई exchange of gases में ये बहुत ज़बरदस्त होता है डेटा, बेटा आपको याद होना चाहिए कि आपका एटमॉस्फेरिक वैल्यू एल्वलाई लंग्स में और आपका डीऑक्सीजनेटेड टिश्यू वगैरह में PO2 ऑफ ऑक्सीजन कितना है और CO2 कितना है, ये डेटा सबको याद होना चाहिए। ठीक है, चलिए भाई याद करते हैं, कोशिश करते हैं याद हो जाए। तो अगर हम याद करने की कोशिश करें तो पहले देखो ऐसे याद करिए, एटमॉस्फेयर में ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीजन ज़्यादा होगा, तो कितना वैल्यू 159, लंग्स एल्वोलाई में कितना बेटा 104, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और टिश्यू की वैल्यू बराबर होती है, काम खत्म। फिर तो बोलो डीऑक्सीजनेटेड की वैल्यू और टिश्यू की वैल्यू बराबर होती है, चाहे CO2 के बारे में बात करें चाहे O2 के बारे में बात करें। देखो जगह देखो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में CO2 और O2 का वैल्यू देखो 40-45, यहाँ पे भी है 40-45, तो आपका एक हेडेक खत्म।
कि डीऑक्सीजनेटेड याद कर लो या टिश्यू याद कर लो, आपको ये चीजें याद होनी चाहिए कि दोनों की वैल्यू बराबर होती है। ठीक है, चलिए तो हम अलग से लिखते हैं ताकि देखें आपको याद हो जाए। तो भाई एक डेटा है 159, 104, फिर है आपका 95, 40 एंड 40, अलग से लिख दिया हमने। एक इसका है एटमॉस्फेरिक एयर का है, एक इसका है बेटा आपका एल्वोलर एयर, समझ रहे हो ना। 95 किसका, चलिए बताइए 95 किसका है, 95, 95, चलिए बोलिए फटाक से आप लोग, व्हाट इज 95? 95, यस, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है ना भाई। और ये होता है डीऑक्सीजनेटेड, और ये होता है बेटा आपका टिश्यू। CO2 को वैल्यू याद करना आसान है, 0.3, इसके बाद 40 40, 45 45, आसान हो गया ना। 40 40 किसका होगा आपका, ये होगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड और एल्वलाई का, और ये होगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और टिश्यू का। ठीक है, तो CO2 की वैल्यू याद होना आसान है, आपका O2 वाला थोड़ा सा ट्रिकी होता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन एक चीज है कि जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड की वैल्यू होती है वही होती है आपकी टिश्यू की, चाहे ऑक्सीजन की बात करें चाहे CO2 की बात करें, याद हो जाएगा। अब कहते हैं जरा देखो डिफ्यूजन क्या क्या, तो यहाँ पे देखो जरा डिफ्यूजन हो रहा है, ये तो लंग्स एल्वलाई हो गया और, अ, इंडोथीलियम ऑफ ब्लड कैपिलरी हो गया। तो पहले ये क्या आते हैं मेम्ब्रेन, तो कितने मेम्ब्रेन होते हैं भाई डिफ्यूजन बाउंड्री के लिए, जरा यहाँ पे बताइए। 3 लेयर्ड स्ट्रक्चर, कितना भाई, 3 लेयर्ड, कितना लेयर्ड, 3 लेयर्ड, फिर तो बोलो 3 लेयर्ड होते हैं। क्या क्या होता है याद होगा सबको। तो एक होता है आपका एपिथेलियम ऑफ लंग्स एल्वलाई, कौन सा होता है, squamous epithelium. Epithelium of blood capillaries क्या होता है, इंडोथीलियम, और बीच में होता है बेसमेंट सब्सटेंसेस, बीच में होता है। तो 3 लेयर्ड स्ट्रक्चर हो गया, खत्म हो गया। लेकिन एक चीज और बताओ, सॉल्युबिलिटी नाम की भी तो एक चीज होती है।
एक तो देखो प्रेस, पार्शियल प्रेशर का डिफरेंस भी इंपॉर्टेंट हो गया, जितना ज्यादा डिफरेंस होगा उतना अच्छे से क्या होगा, एक्सचेंज होगा। लेकिन अगर बताओ सॉल्युबिलिटी भी ज्यादा होगी तो बहुत अच्छा खासा एक्सचेंज हो जाएगा। तो जरा बताइए सॉल्युबिलिटी किसकी ज्यादा होती है, CO2 की कि O2 की? सॉल्युबिलिटी किसकी ज्यादा होती है बेटा, CO2 की O2? हाँ, तो एक तो बेटा थिकनेस कम रही, पार्शियल प्रेशर का डिफरेंस रहा, और दूसरा होता है कि सॉल्युबिलिटी भी सबकी अच्छी होती है, लेकिन अगर वैल्यू देखा जाए तो CO2 is more soluble than O2, CO2 is more soluble than O2। कोई डाटा बता सकता है क्या, कितना गुना, कितने टाइम्स मोर सॉल्युबल होता है CO2 then O2, कितने टाइम्स मोर सॉल्युबल होता है? Anyone? Yes, very good, 20 to 25 times, 20 to 25 times more soluble than O2। अब जरा देखो यही कारण है, अभी आगे चल के डेटा मिलेगा आपको। यहां पे देखिए ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना है, 104, और यहां पे ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर जो होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड का, वो होता है बेटा आपका 40। ठीक है, डिफरेंस ज्यादा है, लेकिन जरा देखो यहां पे जो पार्शियल प्रेशर CO2 का है वो कितना है बेटा 40, और यहां पे कितना होता है 45, डिफरेंस खाली 5 का है। तो ऐसे देख के लगता कि भाई जो डिलीवरी हो रही है ऑक्सीजन की ज़्यादा डिफरेंस है तो ज़्यादा होगा, CO2 का कम होगा। लेकिन जब आगे चल के आप देखोगे डिफरेंस में भी 5 एम एल ऑक्सीजन का डिफ-, अ, डिलीवरी होती है और 4 एम एल होता है बेटा आपका CO2 का, तो एक ही एम एल का तो अंतर रहा। यही कारण है कि 4 एम एल CO2 इसलिए डिलीवर कर दिया जाता है क्योंकि solubility of CO2 is more. Clear? बोलिए। तो CO2 is more soluble than O2 20 से 25 टाइम्स। यही कारण है कि लगभग लगभग ऑक्सीजन के बराबर भी CO2 की डिलीवरी हो जाती है। 100 एम एल आप ब्लड कितना डिलीवर करता है, 5 एम एल O2, और ये कितना करता है, 4 एम एल O2 CO2। ठीक है ना, यही कारण है। अब आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस। इसमें बेटा दो डेटा हैं, आपको सिंपल सा डेटा लिखना है। तो जरा देखिए, एक हेटर, एक बेटा डेटा है आपका ऑक्सीजन के लिए और एक है आपका CO2 के लिए। ऑक्सीजन में एक है 97% और एक है आपका 3%, ठीक है। CO2 में एक आपका है 70%, एक आपका है 20 टू 25% और एक आपका है 7%, ठीक है ना। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस में ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। तो 97% ऑक्सीजन कैसे जाता है, फटाफट बताइए, जल्दी जल्दी बोलिए। 97% ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, बोलो भाई। यस, थ्रू आरबीसी। आरबीसी के सरफेस पर आ जाते हैं हीमोग्लोबिन, जो ऑक्सीजन से जुड़ेंगे ऑक्सी हीमोग्लोबिन के जरिए। तो क्या लिख सकते हो, थ्रू आरबीसी, यानी कैसे, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, और 3% डिजॉल्व इन प्लाज्मा। प्लाज्मा में डिजॉल्व होके कितने परसेंट भैया, 3%। काम खत्म। अब नेक्स्ट 3 डाटा याद करो। 70% कैसे, 70% कैसे भाई, 70% कैसे, ये आपको बस याद ही करना है। हाँ, 70% यस एज अ बाइकार्बोनेट आयन। ये कैसे होता है, तो आप याद करो कि जब वाटर CO2 के साथ कंबाइन करता है तो क्या बनाता है, कार्बोनिक एसिड। क्या बनाता है भाई, कार्बोनिक एसिड। आपको पता है कार्बोनिक एसिड वीक एसिड होता है, तो ये तुरंत अपने आयन में टूट जाएगा। किसमें टूट जाएगा भाई, H plus ion plus bicarbonate ion में टूट जाएगा। तो यानी बाइकार्बोनेट आयन का मतलब क्या जा रहा है, CO2 ही साथ में जा रहा है। तो 70% कैसे जाता है, एज बाइकार्बोनेट आयन। कोई बता सकता है एंजाइम कौन सा होता है यहाँ पे, बायोमोलिक्यूल में आप लोगों ने पढ़ा है, एंजाइम का नाम बताइए। क्या बात है Aditya Singhania, you are right बेटा, कार्बोनिक एनहाइड्रेज। कौन होता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, याद आ रहा होगा। 6 लाख मॉलिक्यूल्स बनाता है पर सेकेंड, ठीक है ना। अच्छा, यहां से एक पॉइंट और निकल के नहीं आया कि एक बात बताओ, अगर मैं तुमसे बोलूं CO2 ज्यादा होने का मतलब H प्लस आयन ज्यादा है, ये बात सही है कि गलत?
CO2 ज्यादा होने का मतलब H प्लस आयन ज्यादा है, ये बात सही है कि गलत? सही है भाई, क्योंकि CO2 ज्यादा होने का मतलब ज्यादा कार्बोनिक एसिड बनेगा और ज्यादा टूटेगा तो ज्यादा H प्लस आयन, ज्यादा बाइकार्बोनेट, ठीक है, तो यानी डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है। चलिए बताइए, 20 से 25% ट्रांसपोर्ट कैसे होता है? 20 से 25% ट्रांसपोर्ट, यस, आरबीसी के थ्रू, आरबीसी के थ्रू होता है। तो भाई आरबीसी के सरफेस पे क्या होता है? हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन जुड़ जाएगा CO2 के साथ। जरा बताओ क्या बोलते हैं इसको? जब हीमोग्लोबिन CO2 के साथ जुड़ता है, यहां पे जब हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ा तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहलाया गया, यहां पे जब CO2 के साथ जुड़ता है तो क्या बोलते हैं इसको हम लोग? नहीं नहीं नहीं, कार्बोक्सी नहीं बोलेंगे भाई, एनसीईआरटी में लिखा हुआ तब भी इसको बोलते हैं as a carbamino haemoglobin, carbamino haemoglobin. और 7% किस लिए है? 7% किस लिए है? यस, ये होता था आपका प्लाज्मा में डिजॉल्व होके, यानी डिजॉल्व्ड स्टेट इन प्लाज्मा। तो आज याद रख लीजिएगा 97 3 70 22 25 7%। पहले डेटा याद करो, फिर उसके बाद उसमें लैंग्वेज लगाओ। 97% आरबीसी के जरिए ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में, और 3% डिजॉल्व स्टेट इन प्लाज्मा होता है। CO2 में 70% बाइकार्बोनेट आयन, 20 टू 25% आरबीसी के थ्रू एज अ कार्बामिनो हीमोग्लोबिन और 7% डिजॉल्व स्टेट इन प्लाज्मा। अब बेटा इसका मतलब बड़ा अच्छा पॉइंट एक आया कि oxygen can combine with, oxygen can, haemoglobin can combine with CO2 as well as O2। ठीक है, थैंक यू आदित्य। तो बेटा याद रखिएगा, जरा देखो ध्यान से, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। हमने ये बोला हीमोग्लोबिन CO2 के साथ भी जुड़ेगा और O2 के साथ भी जुड़ेगा। क्लियर हो गया? और याद रखना ये डिपेंड करता है कि कंसंट्रेशन किसका ज्यादा है। अगर मान लो बना हुआ मॉलिक्यूल भी रहेगा, जैसे सपोज दैट आपका एल्वोलाई के पास चलते हैं, तो एल्वोलाई के पास ऑक्सीजन ज्यादा होता है, तो मान लो क्या होगा, H B C O two टूटेगा और क्या बनेगा, एच बी ओ टू बनेगा, यही तो होगा ना। रिवर्सिबल होते हैं। एल्वोलाई में पी ओ टू ज्यादा तो कार्बामिनो हीमोग्लोबिन आपका टूट जाएगा और क्या बन जाएगा, कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। और टिश्यू पे क्या होगा जरा देखो, टिश्यू लेवल पे क्या ज्यादा होता है, सी ओ टू ज्यादा होता है। अब सी ओ टू ज्यादा होने की वजह से क्या टूट जाएगा, एच बी ओ टू टूटेगा और क्या बन जाएगा आपका, H B C O two. Clear? Clear हो गया भाई? बोलो बोलो बोलो। तो एक होता है एसोसिएशन, एक होता है डिसोसिएशन। एसोसिएशन और डिसोसिएशन सिंपल सा सामने वाले कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। आप खुद ही बताओ, क्लियर है? जरा खुद ही बताओ। देखो मैं कंडीशन दे रहा हूं, सी ओ टू ज्यादा है तो H प्लस आयन ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, वर्क ज्यादा होगा, यही तो बात हुई। तो ये सब ज्यादा होंगे तो बताओ अगर मैं बोलूं एच बी ओ टू का यहां पे क्या होना चाहिए, एसोसिएशन की डिसोसिएशन? सिंपल सी बात है यार कि मैंने कहा सी ओ टू ज्यादा है, H प्लस आयन ज्यादा है, टेम्परेचर ज्यादा है, वर्क ज्यादा है, तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन का क्या होना चाहिए, एसोसिएशन यानी बनना चाहिए कि टूटना चाहिए? जाहिर सी बात है टूटेगा तो क्या हो जाएगा, डिसोसिएशन। और ये काम कहां होता है, टिश्यू लेवल पे। वही तो मैंने बोला कि टिश्यू पे क्या होगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन टूटेगा। क्लियर? और लंग्स एल्वोलाई के पास क्या ज्यादा, ऑक्सीजन ज्यादा था, इसलिए वहां पे क्या होगा, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनेगा। ठीक है, तो डिसोसिएशन के लिए ये सब चीजें ज्यादा होनी चाहिए। तो जरा एक बात बताओ, अगर H प्लस आयन ज्यादा है तो पीएच कितना होगा? अगर H प्लस आयन ज्यादा है तो पीएच कितना होगा? लेस, बस खत्म। तो देखो more CO2 more H plus ion यानी कैसा हो जाएगा, पीएच कम, low pH, more temperature, more work यानी मेटाबॉलिक वर्क, ये डिपेंड करता है डिसोसिएशन।
किसका? Of oxy haemoglobin. Oxy haemoglobin क्या करेगा? टूटेगा, डिसोसिएट करेगा। Yes Aditya, minus log H N concentration. Clear हो गया? और एक फार्मूला लिख लो, आर डी, आर डी लिख लो, बस खत्म। R D, R for right, D for dissociation. जब भी डिसोसिएशन होगा, यानी ये सब फैक्टर होंगे, तो जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन कर्व वाला जो सिग्मॉइड कर्व था वो किधर शिफ्ट हो जाएगा? राइट की तरफ। R D, right dissociation, right dissociation. Clear? बस बीबी स्टार्ट हो जाएगा आपका जल्द। चलिए हो गया आपका। तो यानी जब CO2 ज्यादा होगा, क्वेश्चन है यही आएगा कि जरा बताइए राइट तरफ कब जाएगा, तो कहोगे सर जब CO2 ज्यादा होगा, H प्लस आयन ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, काम खत्म। लेफ्ट कब जाएगा? जब ये कम होगा। तो लिख लो खाली फार्मूला, राइट डिसोसिएशन, डिसोसिएशन ये सब कराते हैं, ग्राफ किधर शिफ्ट हो जाएगा? राइट की तरफ। और ये आपका स्क्रीनशॉट ले लो चाहो तो। राइट डिसोसिएशन, अरे फार्मूला याद रखिएगा, आगे चल के जब आपका बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन आएगा उसमें भी इंपॉर्टेंट रोल है। चलिए तो यहां पे लिख लो राइट डिसोसिएशन, बस काम खत्म। और डिसोसिएशन कब होगा? जब CO2 ज्यादा होगा, H प्लस आयन ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, मेटाबॉलिक वर्क ज्यादा होगा। और ये डेटा मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एवरी 100 एम एल ऑफ ऑक्सीजन ब्लड कितना डिलीवर करता है? 5 एम एल ओ टू। भैया डिलीवरी करता है, कंटेन करने वाला वर्ड मत लगाइए, डिलीवरी करता है, मतलब टिश्यू को कितना देता है? 5 एम एल।
ठीक है, तो every 100 M L of oxygenated blood कितना डिलीवर करता है? 5 M L oxygen to the tissue, normal condition की बात है। और आपका every 100 M L of deoxygenated blood कितना डिलीवर करता है? 4 M L A two C O two किसको? आपका एल्वोलाई को। तो 5 और 4 आपको हमने बता ही दिया था, अभी सारे डाटा एक साथ रख लेंगे। अब आता है रेगुलेशन ऑफ रेस्पिरेशन। इसके लिए दो ऑर्गन है, दो पार्ट है ब्रेन के, एक है बेटा पॉन्स और एक है मेडुला। पॉन्स है पप्पा, पॉन्स है पापा और मेडुला है बेटा। अब जरा लैंग्वेज पढ़ लेते हैं एनसीईआरटी में, क्योंकि ये बहुत शॉर्ट में दिया आपके एनसीईआरटी में, तो ज़्यादा डिटेल में हम जाते नहीं, मत ही आपको। चलिए जरा इसको इनलार्ज कर दे तब देखते हैं हम लोग। तो पॉन्स क्या है पप्पा, मेडुला क्या है बेटा, काम खत्म आपका। Human being have a significant ability to maintain and moderate the respiratory rhythm to suit the demands of the body tissue. आप भी जानते हो नॉर्मली 12 से 16 नॉर्मल आपका रेट क्या होता है, 12 टू 16 टाइम्स। लेकिन आप अगर मान लो ऐसे करने लगो तो ज़्यादा बार करोगे, या ऐसे करने लगो कम हो जाएगा, तो हम मॉडरेट कर सकते हैं। क्लियर? अब मैकेनिज्म में कौन सा, भाई हमने सोचा तभी तो किया, आपको पढ़ा रहे थे तभी सोचा कि आपको हमें जल्दी जल्दी बताना है, लेट बताना है, यानी न्यूरल मैकेनिज्म, ठीक है ना। A specialized center present in the medulla region of the brain, यानी जो बेटा मेडुला है उसके पास कौन सा सिस्टम होता है, respiratory rhythm centre, and is primarily responsible for this regulation. तो कुछ नहीं होता, बस याद रख लेना कि बेटे को पापा ने बोल दिया कि सुनो 12 से 16 बार इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन करवाना है, तो अब बेटा उसी पे करवाएगा। कितना करवाएगा, 12 से 16, यानी रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर काम करवाता है। तो प्राइमरी कौन हो गया आपका, रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहां पाया जाता है, मेडुला में। अब देखो लैंग्वेज जो दूसरी लिखी वो पढ़ो। Another centre present in the pons region of the brain called pneumotaxic centre can moderate the function of the respiratory rhythm centre. तो बेटवा को कौन रेगुलेट करेगा, पापा। पापा मतलब पॉन्स, पॉन्स मतलब न्यूमोटैक्सिक सेंटर। अब वो कहेंगे सुनो सुनो सुनो, रुको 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 रुको, 12 से 16 बार नहीं करना है, हो सकता है तुम्हें 20 बार करना हो। और जरा बताओ 20 बार करने में क्या अल्टर करोगे, एक्सपायरेशन की इंस्पायरेशन?
तो जैसे आप देखो, हम देखो देखो यानी जल्दी जल्दी अंदर ले रहे तो जल्दी बाहर जा रहा है, लेकिन देखो ज़्यादा देर तक इंस्पायर किए तो आराम से एक्सपायर करेंगे, यानी ज़्यादा हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, अल्टर करता है ड्यूरेशन ऑफ इंस्पायरेशन, काम खत्म। Neural signal from the center can reduce the duration of inspiration and thereby alter the respiratory rate. Inspiration जल्दी जल्दी करोगे तो एक्सपायरेशन जल्दी होगा तो रेट बढ़ जाएगा, और बहुत डीप ब्रीथ लिया तो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो याद रखिएगा रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर कहां पाया जाएगा भाई, मेडुला में। पप्पा कौन होगा, पॉन्स, और पप्पा में पाया जाएगा पी वाला न्यूमोटैक्सिक सेंटर। ठीक है, मेन काम कौन कर रहा है, बेटा कर रहा है, यानी जो रेस्पिरेशन का प्राइमरी रोल कौन करता है, respiratory rhythm centre of medulla. बस उसके रेट को कौन डिसाइड करता है, पॉन्स। पप्पा बोल दिया कि 12 से 16 करना है तो 12 से 16, 20 बार करना है तो 20 बार। और साथ ही साथ आपको पता है केमिकल रेगुलेशन भी होता है, तो आपके जगह जगह कीमो रिसेप्टर्स पाए जाते हैं जो आपको ब्लड में अगर CO2 या H प्लस आयन बढ़ेगा तो समझ जाएंगे कि ऑक्सीजन की कमी है। तो एक क्वेश्चन बनता है कि जो केमिकल रेगुलेशन होता है वो प्राइमरली किसको डिटेक्ट करता है, CO2 या H प्लस आयन को कि O2 को? यस, यानी वो डिटेक्ट करता है CO2 या H प्लस आयन कंसंट्रेशन को, क्योंकि वो जान जाता है अगर CO2 और H प्लस ज़्यादा हो रहा है यानी वर्क ज़्यादा हो रहा है तो ऑक्सीजन की कमी पड़ रही होगी, ऑक्सीजन ले लो। ठीक है, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हुआ, खास करके ये वाला। अब मैं पूरा चैप्टर को आपको एक लाइन में बांध के खत्म कर दूं, बोलो तो 5 मिनट लगेगा, बोल देंगे सारा लाइन। बोलिए, चलो सुनो, यहाँ पे इस चैप्टर में हम लोग breathing and exchange of gases के बारे में पढ़ते हैं। The process of taking air in and out that is called breathing, commonly कहते हैं रेस्पिरेशन। एक होता है इंस्पायरेशन, एक होता है एक्सपायरेशन। इंस्पायरेशन में आपको वॉल्यूम बढ़ाना होता है, इसलिए एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल और डायफ्राम की मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है, वॉल्यूम बढ़ जाता है, इंस्पायरेशन हो जाता है। ये नॉर्मल की बात करते हैं। एक्सपायरेशन के समय आप इन्हीं मसल को क्या कर दो, रिलैक्स कर दो, अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएंगे, वॉल्यूम घट जाएगा, प्रेशर बढ़ जाएगा, हवा बाहर चला जाएगा। लेकिन ड्यूरिंग फोर्सफुल एक्सपायरेशन आपका एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल इन्वॉल्व होती हैं, तो नॉर्मल एक्सपायरेशन में कोई भी मसल काम नहीं करती, रिलैक्स होता है, एक्टिव प्रोसेस नहीं पैसिव होता है। लेकिन फोर्सफुली जब करोगे तो कैसा हो जाएगा, एक्टिव प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं कि एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से अगर टर्मिनल ब्रोंकियोल तक आपका कंडक्टिंग जोन बनता है और आपका एल्वोलाई विद एल्वोलर डक्ट ये बनता है आपका रेस्पिरेटरी जोन। कंडक्टिंग जोन का फंक्शन होता है कि जो एयर में डस्ट पार्टिकल वगैरह हो तो उसको ट्रैप कर ले, एयर का टेम्परेचर अपने बॉडी टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ला दें और साथ ही साथ एयर को ह्यूमिडिफाई, नम कर दें। ठीक है, इसके बाद जहां पे रेस्पिरेशन एक्चुअल जो डिफ्यूजन होता है वो लंग्स एल्वोलाई और ब्लड कैपिलरीज के बीच में होता है। जो लंग्स एल्वोलाई की वाल होती है उसको बोलते हैं स्क्वैमस एपिथेलियम, ब्लड कैपिलरी की जो एपिथेलियम होती है उसको बोलते हैं इंडोथेलियम, और इनके बीच में होता है आपका बेसमेंट सब्सटेंस। तीनों मिलके यानी तीन स्ट्रक्चर मिलके बनाते हैं डिफ्यूजन बाउंड्री जो पतला होता है। अब आपको पता है एल्वोलाई में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन ज़्यादा है, ब्लड में कम है, तो ऑक्सीजन एल्वोलाई से ब्लड में चला जाएगा। ब्लड में CO2 का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है और एल्वोलाई में कम होता है, तो आपका ब्लड से CO2 alveoli में चला जाएगा। क्लियर? लेकिन आपको पता है कि ये जो डिफ्यूजन मेम्ब्रेन के अलावा सॉल्युबिलिटी भी बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। जब आप देखते हो तो एल्वोलाई में PO2 होता है 104 mmHg और ब्लड में होता है 40 मिलीमीटर ऑफ Hg, यानी डिफरेंस ज़्यादा है, 104 और 40 का है। लेकिन जब CO2 का पार्शियल प्रेशर का डिफरेंस देखोगे तो ब्लड में होता है 45, एल्वोलाई में होता है 45 का डिफरेंस है। तो इसका मतलब हमको लगता है कि जो डिलीवरी होती होगी कम होती होगी, क्योंकि every 100 ml of oxygenated blood deliver करता है 5 ml O2, 5 ml oxygen deliver करता है टिश्यू को। इसका मतलब CO2 कम होगा क्योंकि डिफरेंस कम था। लेकिन जब हमने देखा तो पता चला कि CO2 की सॉल्युबिलिटी ऑक्सीजन की तुलना में 20 से 25 गुना ज़्यादा होती है। इस कारण से every 100 ml of deoxygenated blood deliver करता है 4 ml O2 to 4 ml CO2 to lungs alveoli. तो भैया ऑक्सीजन 5 ml और CO2 4 ml की डिलीवरी होती है।
इसके बाद आपने पढ़ा कि सर ये जो आपका गैसियस ट्रांसपोर्ट होता है ब्लड के जरिए, इसमें कई चीजों के जरिए होता है। ऑक्सीजन का दो मेथड होता है, एक होता है 97% और एक होता है 3% ट्रांसपोर्ट में। 97% ऑक्सीजन आरबीसी के सरफेस पे हीमोग्लोबिन से जुड़ के जाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन के जरिए, और 3% oxygen dissolve state in plasma के जरिए जाता है। अब CO2 के लिए तीन डेटा है, पहला है आपका 70%, दूसरा है 20 टू 25% और तीसरा है 7%। 70% जाता है as a bicarbonate ion, 20 to 25% जाता है एज अ आरबीसी के जरिए हीमोग्लोबिन से कंबाइंड होके कार्बामिनो हीमोग्लोबिन, और 7% जाता है dissolve state in plasma. Bicarbonate ion कैसे बनता है? तो CO2 और वाटर कंबाइन करते हैं, कार्बोनिक एसिड बनाते हैं, वीक एसिड होता है तुरंत आयन में टूट जाता है, H plus ion and bicarbonate ion. इसका मतलब आपका CO2 ज्यादा होने का मतलब H प्लस आयन भी ज्यादा होगा, और जब काम ज्यादा होता है गर्मी भी बढ़ जाती है, यानी टेम्परेचर भी ज्यादा होगा, मेटाबॉलिक वेस्ट ज्यादा बन रहा है। अगर हम लोग देखें तो एक होता है oxy haemoglobin dissociation curve, sigmoid होता है, ये राइट की तरफ शिफ्ट हो जाता है जब आपका डिसोसिएशन ज्यादा होता है, और आपको पता है डिसोसिएशन ऑफ ऑक्सी हीमोग्लोबिन तभी होगा जब आपका CO2 ज्यादा होगा, H प्लस आयन ज्यादा होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, मेटाबॉलिक वर्क ज्यादा होगा, तभी डिसोसिएशन होता है। फार्मूला दिया था हमने आपको आरडी, राइट डिसोसिएशन, ठीक है। रेगुलेशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको पता होगा रेगुलेशन में एक न्यूरल कंट्रोल होता है और एक होता है कीमो वाला यानी केमिकल कंट्रोल होता है। जो केमिकल रिसेप्टर्स होते हैं वो प्राइमरली रिलेटेड होते हैं H प्लस आयन और CO2 के कंसंट्रेशन से। ऑक्सीजन का यहाँ पे इनसिग्निफिकेंट रोल होता है केमिकल रेगुलेशन में। न्यूरल रेगुलेशन में आपका ब्रेन स्टेम का पार्ट, पॉन्स और मेडुला इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मेडुला में पाया जाता है रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर जो प्राइमरली रिस्पॉन्सिबल होता है रेस्पिरेशन रेट के लिए। लेकिन पप्पा कौन है? पॉन्स। न्यूमोटैक्सिक सेंटर पाया जाता है, वो रेस्पिरेशन रेट को अल्टर कर सकता है। कहेगा चलो 12 से 16 बार करवाओ, चलो 20 बार करवाओ, करेगा लेकिन कौन? Respiratory rhythm centre. तो पापा कौन हो गया आपका? पॉन्स। बेटवा कौन हो गया? मेडुला वाला रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। वैल्यू याद होना चाहिए। एटमॉस्फेरिक एयर में PO2 की वैल्यू होती है 159, एल्वोलर एयर में होती है 104, ऑक्सीजनेटेड ब्लड में होती है 95, डीऑक्सीजनेटेड और टिश्यू में होती है 40 मिलीमीटर ऑफ एचजी। CO2 की वैल्यू होती है एटमॉस्फेरिक एयर में 0.3, एल्वोलर में होती है 40, ऑक्सीजनेटेड में होती है 40 और डीऑक्सीजनेटेड और टिश्यू में होती है 45। अब बीमारी बची है, इसको खत्म कर दे, चैप्टर खत्म आपका। कोई डाउट हो तो भाई पूछ सकते हो।
अब सबसे पहले आता है asthma. What is asthma? Asthma भी बोलते हैं, हिंदी में दमा बोलते हैं। It is difficulty in breathing causing wheezing, सुरसुराहट की आवाज के साथ, due to inflammation of bronchi and bronchioles. पहली बात तो ट्रैकिया वर्ड नहीं आएगा। एक बार क्वेश्चन आया था, वहां पे इन्फ्लेमेशन ऑफ ट्रैकिया भी दिया था और ब्रोंकाई भी दिया था, तो कई सारे लोग कंफ्यूज कर रहे थे। नहीं भाई, आपका ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स होगा। और आपको भी बेटा पता है कि अगर मान लो कोई ट्यूब अंदर की तरफ स्वेल हो जाएगी तो एयर का पैसेज क्या हो जाएगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा, ठीक है। तो हवा जब यहां से निकलेगी तो आवाज करते हुए निकलेगी इस टाइप का, ठीक है। तो एजमा क्या होता है, इन्फ्लामेशन यानी स्वेलिंग हो जाती है यहाँ पे अंदर से। और याद करो जब एलर्जी बढ़ जाता है, जैसे ठंडी है तो एलर्जी बढ़ जाती है, और एलर्जी के समय क्या निकलता है आपका हिस्टामिन। एलर्जी के समय क्या निकलता है बेटा आपका हिस्टामिन। और आपको पता है हिस्टामिन क्या होता है, ब्रांको कॉन्स्ट्रिक्टर, यानी ब्रोंकाई को क्या कर देता है, दबा देता है। क्या होता है भाई, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्टर यानी ब्रोंकाई को क्या कर देता है, दबा देता है। तो बताओ ऐसे ही हवा जाने का पैसेज कम था और धीरे धीरे और दबा तो एकदम क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, हवा जा ही नहीं पाएगी। इसीलिए याद करिए जो एस्थमिक पेशेंट होते हैं या ब्रोंकाइटिस के भी पेशेंट होते हैं, वो हमेशा अपने साथ एक इन्हेलर लेके चलते हैं ऐसे, और जैसे ही उनको अगर सांस लेने में डिफिकल्टी होती है तुरंत वो क्या कर लेते हैं, वो इन्हेलर इनहेल कर लेते हैं। क्लियर? तो आपको पता है कि यहाँ पे हिस्टामिन ने किया, दबाया था, तो यानी उस इनहेलर में क्या होगा, एंटी हिस्टामिनिक ड्रग्स होंगे जो यहाँ पहुंचेगा, हिस्टामिन को हटाएगा, रिलैक्स, हाँ ऐसी फीलिंग भी आती है, याद होगा आप लोगों को। क्लियर? तो ब्रोंकाई को कॉन्स्ट्रिक्ट करता है। वैसोडायलेटर होता है, वेसल को डायलेट करता है, वो अलग बात है। अब आता है एम्फाइसीमा। ठीक है प्रमोद, याद कर लेना, जब डिसोसिएशन होता है तो ग्राफ राइट की तरफ शिफ्ट होगा, और डिसोसिएशन कब होगा आपको याद होना चाहिए, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन वाला जो डिसोसिएशन कब होगा, जब C O two H plus ion temperature ज्यादा होगा। एम्फाइसीमा क्रोनिक डिसऑर्डर है बेटा, एल्वेलर वॉल टूट जाती है। और आपको पता है, जैसे ये देखो, इस ये हो गया रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया जिसके तरह गैसियस एक्सचेंज हो रहा है। अब ये वॉल टूट जाएगी तो एक्सचेंज खत्म हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया डिक्रीज कर जाएगा। बेटा रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया आपका एक बीमारी और है न्यूमोनिया, उसमें भी डिक्रीज कर जाता है। लेकिन यहां पे ना थोड़ा सा अलग केस होता है न्यूमोनिया में। न्यूमोनिया में इस एल्वोलाई में फ्लूइड भर जाते हैं, अब फ्लूइड हट गया तो ऑक्सीजन के लिए जगह नहीं मिली, एक्सचेंज नहीं हो पाएगा। दोनों में रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया घटता है, एम्फाइसीमा में भी और आपका निमोनिया में भी। अंतर क्या है, निमोनिया में आपका फ्लूइड भर जाता है एल्वोलाई में, इसलिए हवा को जगह नहीं मिलती एक्सचेंज करने के लिए। और एम्फाइसीमा में आपका वाल ही टूट जाता है और वाल टूट गया तब भी जगह नहीं मिलेगी। दोनों में रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया घट जाएगा। अरे यार अंबाती रायडू क्या बात कर रहे हो। अस्थमा आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में इन्फ्लामेशन है और एम्फाइसीमा में आपका लंग्स का एल्वोलाई क्या हो रहा है, उसकी वाल ही टूट जा रही है। क्लियर? हाँ ठीक है आद्या, तो भाई ये क्लियर हो गया आपको। तो दो बीमारी है जहां पे रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया घट जाती है। बड़े दिन बाद आए भाई अंबाती रायडू। चलिए, और ये होता कैसे है? सिगरेट स्मोकिंग, एक बार कई बार क्वेश्चन आ चुका है, due to cigarette smoking, due to cigarette smoking. Occupational respiratory disorder, अब ऐसे लोग जो बेटा ग्राइंडिंग और स्टोन ब्रेकिंग ऐसे इंडस्ट्री में काम करें तो बताओ धूल बहुत उड़ेगा आपका, ये जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट कितना आप दिन भर धूल धक्कड़ में रहोगे तो कितना छानेगा बेचारा, थक जाएगा। तो धीरे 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 बेटा आपका डिफेंस मैकेनिज्म उससे लड़ नहीं पाता, तो लॉन्ग एक्सपोजर में आपको बीमारी हो जाएगी। तो कैसे हुआ ऑक्यूपेशन मतलब व्यवसाय या पेशा, तो बेचारा ये लोग जो रोजगार का व्यवसाय था उसकी वजह से डिसऑर्डर हुआ, इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको, ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर। और जिसकी वजह से आपके, अ, लंग्स में लॉन्ग एक्सपोजर में क्या होने लगता है, अ, इन्फ्लामेशन, और साथ ही साथ उसमें फाइब्रस टिश्यू बनने लगते हैं जिसको बोलते हैं फाइब्रोसिस, ठीक है, जिसकी वजह से सीरियस लंग डिसऑर्डर हो जाएंगे। इसके लिए इनको क्या पहनना चाहिए, मास्क, जिसके धूल धक्कड़ अंदर ना जाए। लेकिन कौन पहनता है मास्क की जगह आदमी क्या कर लेता है, कपड़ा लपेट लेता है, वो रोक पाएगा? ठीक है, ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, एम्फाइसीमा भी हो गया आपका और साथ साथ एज्मा भी हो गया। चैप्टर आपका खत्म। किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकता है, समरी भी करा दें। समरी तो यही तो है भाई, cells utilize oxygen for metabolism and produce energy along with substances like carbon dioxide which is harmful. तो भाई यूटिलाइज करना होता है ऑक्सीजन को और उससे जो वेस्ट प्रोडक्ट सी ओ टू होता है उसको बाहर भेजना होता है। अलग-अलग एनिमल में अलग-अलग प्रकार के मेथड होते हैं, आपको पता ही होगा कि टेरेस्ट्रियल फॉर्म में लंग्स और एक्वेटिक फॉर्म में गिल्स।
बुक गिल्स आपका पाया जाता है किंग क्रैब या लुमनस में, और बुक लंग्स आपका पाया जाता है स्कॉर्पियन या एरेक्निडा में। बाकी इसमें तो मुझे नहीं लग रहा है इसके, अ, समरी में कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाँ, ये लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन कर सकते हो कि एक बार क्वेश्चन आया था respiratory rhythm is maintained by, और उसका आंसर था respiratory centre in the medulla region of brain. क्या नाम था? रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, ठीक है। और एक क्वेश्चन आया था कौन अल्टर करता है रेस्पिरेशन का जो मैकेनिज्म है उसको अल्टर कौन करता है, ठीक है। तो pneumotaxic centre in the pons region of the brain and a chemosensitive area in the medulla can alter the respiratory mechanism, ठीक है। और मेन कौन होता है बेटा आपका? न्यूमोटैक्सिक सेंटर, पप्पा, ठीक है। Rishi Singh, what is pressure gradient? अब बेटा ये सब तो आप पूछ रहे हो तो मतलब बेइज्जती कर रहे हैं आप हमारी या अपनी। ग्रेडियंट मतलब होता है हाई टू लो, बस खत्म खत्म। हाई प्रेशर से लो प्रेशर क्या हो रहा है? मूवमेंट हो रहा है, that is called pressure gradient. उसमें क्या प्रॉब्लम है? अरे भाई हाई प्रेशर हुआ और एक तरफ क्या हुआ? लो, तो एक क्या बन गया आपका? हाई टू लो का एक ग्रेडियंट बन गया। मूवमेंट क्या होगा हमेशा? हाई टू लो होगा। क्लियर? ऐसे कंसंट्रेशन की बात करते हैं तो हाई टू लो एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट बन जाता है। तो चलिए, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, लाइक नहीं किया लाइक कर ले भाई। तो चैप्टर खत्म हो गया आपका, आशा करते हैं जल्दी खत्म कर दिया हमने एक डेढ़ घंटे में, लेकिन हमको लगा इस चैप्टर में खास खास बातें जो आपको नहीं पता वो बता दी जाए, बाकी चीज़ें आपको पता रहती इस चैप्टर में। What is the site of gaseous exchange in an insect? Insect वाला आपको पता नहीं क्या? ट्रैक्यूल्स, ट्रैकियल सिस्टम, ट्रैक्यूल्स। बेटा लाइव क्लासेस ऑलरेडी आपका चलता है eight P M, eight P M आपको हम डेली लगभग लगभग मिल ही जाते हैं, चाहे हमारी इंडिविजुअल क्लास होती है, चाहे हम लोगों की महा मैराथन होती है, चाहे कोई पेपर डिस्कशन होता है। हाइपोक्सिया बेटा, हाइपो मतलब कमी, oxygen, low oxygen level is called hypoxia. Yes Alvin George, for NEET is express, it is enough.
हायर एल्टीट्यूड में पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन कम हो जाएगा बेटा। बाकी इसको एक बार एक्सरसाइज आप लोग जरूर लगा लीजिएगा। तो जरा बताइए, और कुछ ज़रूरत हो तो बता दीजिए, नहीं तो हम लोग चलें फिर इसको वाइंड अप करें। कल बेटा आप लोगों का, अच्छा चलो ठीक है, पूछ ही लेते हैं आप लोगों से। चलिए क्वेश्चन बताइए। चलिए बहुत बढ़िया, आप लोगों ने कहा है तो पूछ लें भाई, आपकी बात सराखों पे। जरा बताइए, TV plus IRV plus ERV क्या होगा? TV plus IRV plus ERV क्या होगा? यस ओम लक्ष्मी करवा देंगे बेटा। Yes, vital capacity, normal, additional सब मिला के वाइटल। जरा बताइए, हम लिख रहे हैं vital capacity plus residual volume, ये क्या होगा? Vital capacity plus residual volume, ये क्या होगा? हाँ, ये हो जाएगा बेटा आपका total lungs capacity 5800 M L to 6000 M L होता है। चलिए कुछ डेटा पूछ लेते हैं आपसे। हमने दिया है 0.03, बताइए ये डेटा कहाँ पे है? 0.03 किसका पार्शियल प्रेशर और कहाँ पे है? 0.03 एटमॉस्फेयर में CO2, क्या पार्शियल प्रेशर है क्या है? तो ध्यान देना, यही गड़बड़ करते हो। ये एटमॉस्फेरिक CO2 कंसंट्रेशन है, लेकिन जो PCO2 होता है एटमॉस्फेरिक वो बेटा 0.3 होता है, खतरनाक लाइन, ठीक है ना, ध्यान देना। ये क्या होता है बेटा आपका 0.3। Partial pressure of CO2 in atmosphere is 0.3, जबकि कंसंट्रेशन कितना होता है 0.03, ध्यान रखिएगा।
ठीक है ना। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट था आपका, तो ये बेटा देख लेना है, दो तीन बार आपको देखना पड़ेगा। चलिए बताइए, PCO2 की वैल्यू 40 है कौन कौन सी जगह पे? PCO2 की वैल्यू 40 है कहाँ कहाँ पे? अरे ब्लड में कहाँ? ये होगा बेटा आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड और होगा एल्वलाई। अब कैसे याद करोगे भाई, जहां पे ऑक्सीजन या एल्वलाई होगा वहां पे CO2 कम होगा तो 40 हो जाएगा, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और आपका टिश्यू में कितना हो जाता है 45। चलिए बताइए, 3% कंसंट्रेशन किसके लिए है? 3% कंसंट्रेशन किसके लिए है? Yes, oxygen dissolve in plasma, तो 97% 3%, 97% आपका ऑक्सी हीमोग्लोबिन आरबीसी के जरिए और 3% dissolve state in plasma. 20 to 25 ये वाला डेटा आपका दो जगह दिया, कहाँ कहाँ, चलिए बताइए। 20 टू 25 एक जगह टाइम्स दिया है और एक जगह दिया है 20 टू 25%। यस, ये दोनों ही बेटा CO2 के लिए खास बात, लेकिन ये CO2 की सॉल्युबिलिटी है 20 से 25 गुना ऑक्सीजन से ज़्यादा होती है। और बेटा आपका ये आपका हो गया 20 से 25% CO2 ट्रांसपोर्ट होता है आरबीसी के जरिए एज अ कार्बामिनो हीमोग्लोबिन। ठीक है, हाई पीएच, हाई पीएच है, जरा बताइए ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व जो है वो कहाँ शिफ्ट करेगा, राइट की लेफ्ट?
तो किधर हो जाएगा बेटा? लेफ्ट साइड, क्योंकि भैया ये हाई पीएच है, हाई पीएच है, ध्यान रखना। क्या फार्मूला था? आरडी। आरडी में राइट डिसोसिएशन के लिए हाई एच प्लस आयन कंसंट्रेशन था, तो पीएच क्या होना चाहिए था? लो। तो देखिए एक गच्चा करा दिया आपके लिए, हाई पीएच है, ध्यान रखिएगा। क्लियर? एच प्लस नहीं है, हाई पीएच था, इसलिए क्या हो जाएगा? लो एच प्लस आयन, इसलिए क्या हो जाएगा? लेफ्ट। क्लियर? बोलो। हाँ, राइट डिसोसिएशन आरडी। तो चलिए ठीक है, वाइंड अप करते हैं यहाँ पे, मिलते हैं फिर next lecture body fluid and circulation in one shot. जरूर ज्वाइन करना, आपके जो ट्रिकी पॉइंट्स होंगे उसको ही हम लोग कोशिश करेंगे ख़त्म करने के लिए। तो बाय बाय, टेक केयर। जो भी डाउट हो you can ask in comment section, आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।